नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, Bihar SSC inter level exam की तैयारी लाखों स्टूडेंट्स कर रहे हैं और वैकेंसी मात्र ग्यारह हज़ार है। पढ़ाई तो सभी कर रहे हैं, लेकिन इस सिलेक्शन मात्र ग्यारह हज़ार का ही होगा। तो अब इस स्ट्रेटजी के साथ पढ़ाई करना है कि इस ग्यारह हज़ार में आपका निश्चित रूप से जगह हो। इसके लिए आपको सबसे अलग थोड़ा विशेष स्ट्रेटजी के साथ पढ़ाई करना है। आपको यह जानना है कि किस टॉपिक से प्रश्न पूछा जाता है, कौन-कौन सा प्रश्न पूछा जाता है और किस टाइप के क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आपको थोड़ा सा अलग सिस्टमेटिक ढंग से पढ़ाई करना है, आपको जानना है किस तरह से पढ़ाई करना है। तो इसलिए एक सिस्टमेटिक ढंग होता है, जो पढ़ाने का तरीका होता है, किस क्वेश्चन को एक साथ मिलाकर एक जगह याद करना होता है और एक साथ रिवीजन करना होता है। तो आपको ये सब चीज़ें ध्यान रखना होगा। तो मैं आपको हर वीडियो के माध्यम से बताऊंगा कि किस टॉपिक से किस टाइप का प्रश्न पूछा जाता है और कौन-कौन सा क्वेश्चन जो कि बार-बार रिपीट होता है। और इस तरह से तैयारी करना है कि इस ग्यारह हज़ार वैकेंसी में सिर्फ सिलेक्शन ही नहीं बल्कि इसमें टॉप रैंक में आना है। ना संघर्ष ना तकलीफ तो खाक मजा है जीने में, बड़े-बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं सेट के माध्यम से स्मार्ट स्टडी। पहला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन कपड़े धोने के साबुन में फीलर के रूप में काम नहीं आता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ग्लिसरॉल का उपयोग जो है ना कपड़े धोने के काम में नहीं आता है। ग्लिसरॉल या ग्लिसरीन एक कार्बनिक यौगिक है जो तेल और वसा में पाया जाता है। इसका उपयोग कॉस्मेटिक्स में होता है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि धोबन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो सोडियम कार्बोनेट है। ठीक है, धोबन सोडा का रासायनिक नाम पूछा जाता है तो सोडियम कार्बोनेट है। और एक है खाने वाला सोडा या तो बेकिंग सोडा, इसका रासायनिक नाम क्या है? सोडियम बाइकार्बोनेट। तो ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जीवाणु विनाइट्रीकरण की प्रक्रिया में भाग लेता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये स्यूडोमोनास। ये क्या है? विनाइट्रीकरण के प्रक्रिया में ये भाग लेता है। दोस्तों किसी भी कंपटीशन की तैयारी करने का शानदार तरीका यह होता है कि जब भी आपके सामने कोई क्वेश्चन आए तो उससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, वो सभी को एक साथ रिवीजन करना चाहिए। ठीक है, अब यहाँ पर एक क्वेश्चन इस टॉपिक से यहाँ पूछा जाता है कि मटर कुल के पौधे में कि जड़ों में कौन सा जीवाणु पाया जाता है? तो वो राइजोबियम पाया जाता है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, मटर कुल के जितने भी पौधे होते हैं कि जड़ों में कौन सा जीवाणु पाया जाता है? तो राइजोबियम। ठीक है, एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में प्राप्त करते हैं? तो नाइट्रेट के रूप में प्राप्त करते हैं, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस विटामिन को थायमिन कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है विटामिन बी वन को थायमिन कहा जाता है। ठीक है, अब विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है, बी का रासायनिक नाम क्या है, मतलब ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसका जो भी इम्पोर्टेंट जो मुख्य विटामिन है सबका रासायनिक नाम जानेंगे और विटामिन की खोज किसने किया था? तो कासिमिर फंक ने किया किया था, तो ये ध्यान रखना है। अब रही बात विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? रेटिनॉल है। विटामिन बी का थायमिन है, विटामिन सी का एस्कॉर्बिक एसिड है, विटामिन डी का कैल्सीफेरोल है और विटामिन ई का टोकोफेरोल है और विटामिन के का रासायनिक नाम है फिलोक्विनिन। ठीक है, इसे याद कैसे रखना है? रथ पर एक टॉफी, यानी पर को साइलेंट कर देना है, यानी रथ एक टॉफी, इसमें छः विटामिन का आपको रासायनिक नाम याद हो जाएगा। ठीक है, रथ एक यानी कि विटामिन ए का नाम है रेटिनॉल, बी का थायमिन, सी का एस्कॉर्बिक एसिड, डी का कैल्सीफेरोल और टॉफी यानी ई के, ई का टोकोफेरोल और के का जो रासायनिक नाम है, वैज्ञानिक नाम है, ये फिलोक्विनिन है। तो इस तरह से आपको याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दाब बढ़ाने पर बर्फ़ का गलनांक क्या होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है दल, जो बर्फ़ का गलनांक है ना वो भी घट जाएगा। ठीक है, दाब बढ़ाने पर बर्फ़ का गलनांक घट जाएगा। होता यह है कि देखिए, गर्म करने पर जिन पदार्थों का आयतन बढ़ता है, दाब बढ़ाने पर उसका गलनांक भी बढ़ता है। ठीक है, फिर से समझिए, गर्म करने पर जिन पदार्थों का आयतन बढ़ता है तो दाब बढ़ाने पर उसका गलनांक भी बढ़ता है, जैसे घी, मोम, ये सब इसके उदाहरण है। अच्छा, एक क्वेश्चन आता है कि जल का अधिकतम घनत्व होता है तो कितने पे होता है? चार डिग्री सेंटीग्रेड पे होता है। ठीक है, और जल का आयतन न्यूनतम होता है तो वो भी चार डिग्री सेंटीग्रेड पे होता है, यानी कि चार डिग्री सेंटीग्रेड पे जल का घनत्व अधिकतम होता है और आयतन न्यूनतम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफ्लाविस का उत्पादन होता है, इसका करेक्ट आंसर है कवक द्वारा एफ्लाविस का उत्पादन होता है। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक पूछा जाता है कि शैवाल और कवक का सहजीवी संबंध क्या कहलाता है? तो वो लाइकेन होता है। शैवाल और कवक का सहजीवी संबंध जो होता है वो लाइकेन होता है। ठीक है, अच्छा, शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो फाइकोलॉजी कहलाता है। ठीक है, शैवालों का अध्ययन फाइकोलॉजी कहलाता है और कवक का अध्ययन माइकोलॉजी कहलाता है। इसे याद रखना है कैसे, ताकि कंफ्यूजन भी ना हो और हमेशा याद भी रहे। साफ काम, ठीक है, यानी कि शैवाल फाइकोलॉजी, काम यानी कवक का माइकोलॉजी। जब भी आपके सामने कोई क्वेश्चन आएगा कि कवक का अध्ययन क्या कहलाता है, शैवाल का अध्ययन क्या कहलाता है, आपको ये शब्द याद आ जाएगा ना, साफ काम, शैवाल का अध्ययन फाइकोलॉजी, कवक का अध्ययन माइकोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रासायनिक समीकरण किस नियम के अनुसार संतुलित होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है द्रव्यमान संरक्षण नियम से ये संतुलित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परमाणु में धनावेशित कणों की उपस्थिति को सर्वप्रथम निम्न में से किसने दर्शाया था? तो इसका करेक्ट आंसर है गोल्डस्टीन ने दर्शाया था। परमाणु में धन आवेशित कणों की उपस्थिति को सर्वप्रथम गोल्डस्टीन ने दर्शाया था। ठीक है, गोल्डस्टीन से एक क्वेश्चन और क्या पूछा जाता है कि प्रोटॉन की खोज किसने किया? तो गोल्डस्टीन ने किया था। देखिए, प्रोटॉन की खोज गोल्डस्टीन ने किया था, लेकिन नामकरण रदरफोर्ड ने किया था। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने किया था? जेजे थॉम्सन ने किया था। और न्यूट्रॉन की खोज चेडविक ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हीमोफीलिया एक अनुवांशिक विकार है, इसमें क्या होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है कि एक प्रोटीन का संश्लेषण नहीं होता है जो रक्त के स्कंदन के लिए आवश्यक होता है। ठीक है, यानी हीमोफीलिया में रोग में क्या हो जाता है, प्रोटीन का संश्लेषण नहीं होता है जो कि रक्त के स्कंदन के लिए आवश्यक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्न युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं है? जैसे ये रोग है और ये इधर का औषधि का नाम यानी उसका दवा का नाम है। तो मलेरिया का जो औषधि का नाम है सिनरियम, ये सही है। कैंसर का नेक्सवार, ये सही है। पोलियो का ओपीवी, ये गलत है क्योंकि ये दवा नहीं, ये है क्या वैक्सीन है। ओपीवी जो है वो है टीका है, है ना। ओपीवी यानी कि ओरल पोलियो वैक्सीन है ये, ठीक है। ये पोलियो की वैक्सीन है, न कि दवा है। ये क्या सुमेलित नहीं है। और एक है कुष्ठ रोग जो है का दवा जो है डी ओ टी एस है, ठीक है। तो यानी कि गलत सिर्फ हुआ था तीन, ठीक है। तो इस तरह इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, केवल थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पौधे को जड़, तना और पत्तियों में विभेदित नहीं किया जा सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर है स्पायरोगायरा को जड़, तना, पत्तियों में विभेदित नहीं किया जा सकता है, क्योंकि जो थैलोफाइटा है ना ये वनस्पति जगत का समूह होता है, ठीक है। थैलोफाइटा वनस्पति जगह का एक समूह है। इस समूह के पौधे जड़, तना और पत्तियों में विभक्त नहीं होता है। इस और इसका इसमें संवहन ऊतक भी नहीं होता है, ठीक है। इसके उदाहरण कौन कौन सा है, जैसे स्पायरोगायरा है, कारा है और कलेंडोफेरा है। इसमें क्या है, जड़, तना और पत्तियों में विभक्त नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाकी ये जो फर्न है, मार्सिलिया है, मोरपंखी, ये सब जड़, तना और पत्तियों में विभाजित किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा दुग्ध प्रोटीन है? तो दूध में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? एक केसिन होता है और एक होता है केरोटीन, है ना। जैसे केसिन के कारण है ना दूध का रंग उजला होता है, तो इसका आंसर हो जाता है दूध में दूध प्रोटीन कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर सी। और दूध का रंग उजला जो होता है केसिन प्रोटीन के कारण, अब पीला होता है केरोटीन के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंटीबायोटिक्स के बारे में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है जो एंटीबायोटिक्स के दुष्प्रभावों में डिफ्थीरिया, फाइलेरिया और चेचक शामिल होते हैं, ये गलत है, ठीक है, ये सही नहीं है। बाकी जो एंटीबायोटिक्स जीवाणु जनित रोगों के विरुद्ध प्रभावी है, ये सही है। एंटीबायोटिक जो होता है वो बैक्टीरिया से होने वाला रोग के विरुद्ध जो है प्रभावी है, लेकिन एंटीबायोटिक विषाणुओं के विरुद्ध प्रभावी नहीं होते हैं, ये भी सही है। और एंटीबायोटिक्स जुकाम एवं फ्लू में प्रभावी नहीं होते हैं, ये भी सही है। इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी। यकृत में यूरिया का संश्लेषण होता है, तो इसका करेक्ट आंसर है यकृत में जो यूरिया का संश्लेषण होता है इसका आंसर है ऑर्निथिन चक्र द्वारा, ठीक है, ऑर्निथिन चक्र द्वारा होता है। पिछले वीडियो, पिछले जो क्वेश्चन है उसमें थोड़ा सा ये भी और पूछ याद कर लेना है कि जो क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कि जीवाणु से होने वाला रोग कौन कौन सा है, कुछ रिवीजन कर लेना, जैसे हैजा, tetanus, typhoid, TB, plague, pneumonia, ये जीवाणु से होने वाला रोग है। विषाणु से होने वाला रोग कौन सा है? एड्स, डेंगू, पोलियो, चेचक, खसरा, रेबीज, प्रोटोजो, ये रेबीज, ये सब क्या है, विषाणु द्वारा होने वाला रोग है। और प्रोटोजोआ से होने वाला रोग कौन कौन सा है? कालाजार, प्रोटोजोआ से कालाजार, सोने की बीमारी और मलेरिया, पायरिया, पेचिस, ये प्रमुख जो रोग है जो प्रोटोजोआ से होने वाला है, इसे याद ऐसे कर लेना है, कसम पापा की, है ना, कसम पापा की, ये पापा की मतलब साइलेंस रहेगा, तो कसम कालाजार, सोने की बीमारी और मलेरिया, ठीक है। अब पापा की यानी पायरिया और पेचिस, ये रोग जो प्रोटोजोआ से होने वाला रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यूरिया में, जो यकृत में यूरिया का संश्लेषण होता है, तो इसका आंसर हो गया था ऑर्निथिन चक्र द्वारा होता है, ठीक है। अब रही बात यहाँ यकृत से, यकृत से कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सा है? यकृत है। पित्त कहाँ से स्रावित होता है? तो यकृत से होता है। हालांकि जमा कहाँ अगर पूछे थे कि पित्त जमा कहाँ होता है, तो वो पित्ताशय में होता है, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। और एक क्वेश्चन आता है कि जो शरीर में विटामिन ए कहाँ संग्रहित रहता है, तो ये यकृत में रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन कार्बोहाइड्रेट मोनोसेकेराइड है? तो इसका करेक्ट आंसर है जो ग्लूकोज और फ्रक्टोज जो है ये मोनोसेकेराइड है। देखिए इस टाइप के क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तीन तरह के होते हैं, एक मोनोसेकेराइड हो गया, एक डाइसेकेराइड हो गया, एक पोलो पॉलीसेकेराइड हो गया। तो मोनोसेकेराइड में आ गया ग्लूकोज फ्रक्टोज, ठीक है। और डाइसेकेराइड में आता है, डाइसेकेराइड में कौन कौन सा आता है? आ, डाइसेकेराइड में आ जाता है माल्टोज, सुक्रोज और लैक्टोज, माल्टोज, सुक्रोज और लैक्टोज, ये वाला। तो इसे याद ऐसे कर लेना है। डाइसेकेराइड में देखिए एक है आपका मोनोसेकेराइड, फिर डाइसेकेराइड और फिर है पॉलीसेकेराइड। तो डाइसेकेराइड में है कौन? माल्टोज, सुक्रोज और लैक्टोज। इसे याद कर लेना इसे कि डाई मसाला है ना, डाई मसाला यानी कि डाइक्रो, डाई, डाइसेकेराइड में मसाला यानी कि माल्टोज, सुक्रोज और लैक्टोज। तो इस तरह से इसको याद कर लेना, ठीक है। और पॉलीसेकेराइड में आता है स्टार्च, ग्लाइकोजन और सेल्यूलोज, स्टार्च, ग्लाइकोजन और सेल्यूलोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि किसी गेंद को ऊर्ध्वाधर रूप से ऊपर फेंका जाए तो गुरुत्वीय त्वरण किस दिशा में आरोपित होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है गेंद की गति के विपरीत दिशा में होता है। देखिए यदि किसी गेंद को ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंकते हैं तो गेंद ऊपर की ओर जा रहा होता है और गुरुत्वीय त्वरण जो है वो नीचे की ओर लगता है, यानी कि गेंद की गति जो है उसके विपरीत दिशा में लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रासायनिक रूप से जल है, तो इसका करेक्ट आंसर है कि ये एक ऑक्साइड है, रासायनिक रूप से जल क्या है, ऑक्साइड है। जल का सूत्र क्या होता है, एच टू ओ, ठीक है। और जल से एक और क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि जल का घनत्व अधिकतम होता है तो कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है, चार डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है, और आयतन न्यूनतम होता है इसी पर, है ना, चार डिग्री सेंटीग्रेड पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गति के दूसरे नियम के अनुसार किसी दिए हुए बल के लिए उत्पन्न त्वरण व्युत्क्रमानुपाती होता है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, वस्तु के द्रव्यमान के व्युत्क्रमानुपाती होता है। बल बराबर क्या होता है, बल बराबर हो जाता है द्रव्यमान गुना त्वरण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अनुप्रस्थ तरंगें क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर है इन तरंगों में माध्यम के कण तरंगों के संचरण की दिशा के लंबवत दिशा में कंपन करते हैं। इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए कि अनुप्रस्थ तरंगें जो है क्या होता है, इसमें माध्यम के कण तरंगों के संचरण की दिशा के लंबवत दिशा में कंपन करते हैं। अनुप्रस्थ तरंग में जैसे आ जाता है ये जो प्रकाश तरंगे हैं ये अनुप्रस्थ तरंगे हैं, और जो ध्वनि तरंगे वो अनुदैर्ध्य तरंगे होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वायु में सल्फर डाइऑक्साइड द्वारा प्रदूषण का सूचक है, तो इसका करेक्ट आंसर है लाइकेन। वायु में सल्फर डाइऑक्साइड द्वारा प्रदूषण का सूचक कौन है, लाइकेन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कटहल में खाने योग्य भाग है, तो इसका करेक्ट आंसर है सहपत्र और परिदल पुंज जो है ये कटहल में खाने योग्य भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत चुंबकीय तरंगों का गुण नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर है जो विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं व्यतिकरण तथा विवर्तन नहीं दिखाती है, ये गलत है, क्योंकि विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं ना व्यतिकरण तथा विवर्तन का भी ये गुण दिखाता है, तो इसमें क्या नहीं दिया इसलिए ये गलत हो गया। बाकी विद्युत चुंबकीय तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे होती है, ये भी सही है, और विद्युत तथा चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे के लंबवत होते हैं, ये सही है। और चौथा है विद्युत चुंबकीय तरंगों को आगे बढ़ने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, ये भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रसायन प्रयोगशाला में उपयोग में लाए जाने वाला लिटमस प्राप्त किया जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर है लाइकेन से प्राप्त किया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि नीला लिटमस को लाल कर देता है कौन, तो अम्ल। अम्ल क्या करता है, नीला लिटमस को लाल कर देता है, और लाल लिटमस को नीला कौन कर देता है, क्षार। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाह्य कर्ण का कठोर लचीला भाग बना होता है, तो इसका करेक्ट आंसर है ये उपास्थि यानी कि कार्टिलेज का बना होता है। बाह्य कर्ण का जो कठोर लचीला भाग होता है वो उपास्थि का बना होता है, ठीक है। अच्छा, मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सा है, तो वो है ये फीमर की हड्डी जो कि जांघ में पाई जाती है। और सबसे छोटी हड्डी कौन सा है, तो स्टेपीज हड्डी है जो कि कान में पाया जाता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है।
और यहाँ पर इंपॉर्टेंट दो क्वेश्चन जो कि एग्जाम में पूछा जाता है, जैसे अस्थि को अस्थि से जो जोड़ता है वो क्या कहलाता है? लिगामेंट कहलाता है, है ना, लिगामेंट। अस्थि को अस्थि से जोड़ जो है वो लिगामेंट कहलाता है। और मांसपेशियों से अस्थि के जोड़ को टेंडन कहा जाता है, ये याद रखना आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक्वारेजिया में नाइट्रिक एसिड और हाइड्रोक्लोरिक एसिड इस किस अनुपात में मिला होता है? तो जैसे कि नाइट्रिक एसिड यानी कि एच एन ओ थ्री होता है और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है एच सी एल, तो ये होता है वन बाय थ्री रेशियो में होता है ना, यानी नाइट्रिक अम्ल जो होता है एक अनुपात में और हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है वो तीन अनुपात में होता है, यानी आंसर इसका ए हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साठ वाट का एक रेडियो यदि पचास घंटा चला तो उसके द्वारा कितना विद्युत ऊर्जा का उपयोग किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है पच्चीस का ए हो जाएगा तीन किलो वाट घंटा। ये आएगा कैसे? देखिए विद्युत ऊर्जा बराबर आपको सूत्र जानना पड़ेगा। विद्युत ऊर्जा बराबर होता है विद्युत ऊर्जा बराबर शक्ति गुना टाइम यानी समय। तो शक्ति कितना वाट, इसको क्या इकाई में होता है वाट, पावर का वाट, तो ये शक्ति कितना दिया साठ वाट और समय दिया पचास घंटा, इसको गुना करें छः पंचे तीस है दो शून्य बेटा, यानी कि तीन हज़ार वाट घंटा हो गया। ठीक है, तो इसको किलो वाट घंटा में ऑप्शन में दिया हुआ है तो तीन किलो वाट घंटा इसका आंसर हो गया। तो आपको सूत्र ये याद रखना है, विद्युत ऊर्जा बराबर होता है विद्युत ऊर्जा बराबर शक्ति गुना समय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्राम सदस्य की सदस्यता हेतु प्रत्येक ग्रामीण की आयु कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो अठारह वर्ष होनी चाहिए। ठीक है, अब यहाँ से दो तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है जो कि आपको याद रखना है, जैसे कि मतदान की आयु इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष किस संविधान संशोधन के तहत किया गया था? तो इकसठवां संविधान संशोधन के तहत किया गया था उन्नीस सौ नवासी में। ठीक है, अब राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? पच्चीस जनवरी को मनाया जाता है। और ग्राम पंचायत का गठन किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद चालीस में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में प्रथम बार राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है उन्नीस सौ अड़सठ में पहली बार राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था। लेकिन अगर पूछे कि अब तक, यानी वर्तमान अभी जो दिसंबर दो हज़ार तेईस चल रहा है, अब तक बिहार में कुल कितनी बार राष्ट्रपति शासन लगाया जा चुका है? तो आठ बार राष्ट्रपति शासन लगा है। ठीक है, और यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रख लेना है, जैसे कि राष्ट्रीय आपात किस अनुच्छेद में? तो अनुच्छेद तीन सौ बावन में, राष्ट्रपति शासन अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में, और वित्तीय आपात अनुच्छेद तीन सौ साठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपात उपबंध का संबंध संविधान के किस भाग से है? तो इसका करेक्ट आंसर है भाग कितना में? दस, पाँच, पंद्रह, तीन, अठारह, अठारहवें भाग में है ना आपात उपबंध। और अनुच्छेद कितना है? अनुच्छेद तीन सौ बावन तक, तीन सौ बावन से तीन सौ साठ तक है आपात उपबंध का प्रावधान किया हुआ है। ठीक है, अच्छा आपा, आपात उपबंध जो है किस देश के संविधान से लिया गया? तो जर्मनी के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो ये जो अनुच्छेद उनचालीस के ए में है कि समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता, ये सही है। अनुच्छेद उनतीस में अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण, ये भी सही है। और अनुच्छेद चौवालीस जो है नागरिकों के लिए समान सिविल संहिता, ये भी सही है। और अनुच्छेद पचास जो है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि, ये गलत है, क्योंकि अनुच्छेद पचास में है ना कार्यपालिका को न्यायपा-, न्यायपालिका से पृथक्करण का उल्लेख है इसमें अनुच्छेद पचास में। रही बात अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की, तो ये इसका है अनुच्छेद इक्यावन में है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है कौन सुमेलित नहीं है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अब यहाँ पर जो अनुच्छेद चौवालीस है इसमें थोड़ा सा और विशेष ध्यान से याद रखना है, क्योंकि इसका अभी काफ़ी चर्चे में रहा था समान नागरिक संहिता, ठीक है। समान नागरिक संहिता इसे याद कैसे रख लेना है, देखिए समान नागरिक संहिता यानी कि समान अंक रहेगा ना, ये चार चार वाला, ये आपको ध्यान रख लेना बस, अनुच्छेद चौवालीस में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान के अंतर्गत धन विधेयक को प्रस्तुत किया जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर है लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है, ठीक है। अब लोकसभा जैसे आया, पढ़ने का यही तरीका होता है, लोकसभा आया तो लोकसभा से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है उस सबको एक साथ रिवीजन कर लेना चाहिए, ठीक है। जैसे लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी, लोकसभा का गठन कब हुआ, तो ये सारे चीज़ें, ये क्वेश्चन आपके लिए मैं छोड़ता हूँ। इसके बारे में, लोकसभा के बारे में आप कितना क्वेश्चन जो कि एग्जाम में पूछा जाता है वो आप कितना लिख सकते हैं, ठीक है, आप कॉमेंट में पूरा लिखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट किसे सौंपती है? तो इसका करेक्ट आंसर है लोकसभा अध्यक्ष को सौंपती है। लोक लेखा समिति अपना रिपोर्ट लोकसभा अध्यक्ष को सौंपती है, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चन है, जैसे कि लोकसभा लोक लेखा समिति के बारे में, लोक लेखा समिति में जो है वो कितने सदस्य होता है, तो बाईस सदस्य होता है, ठीक है। उसमें कौन कौन सा होता है, पंद्रह लोकसभा के होते हैं और सात राज्यसभा के सदस्य होते हैं। और सार्वजनिक उपक्रम समिति में इसमें भी बाईस सदस्य होते हैं, पंद्रह लोकसभा से और सात राज्यसभा के सदस्य होते हैं। और एक है प्राकलन समिति, इसमें क्या केवल लोकसभा के ही तीस सदस्य होता है, ठीक है, थर्टी तीस सदस्य होता है। ये क्वेश्चन डायरेक्ट ऐसे पूछ लिया जाता है कि किस समिति में केवल लोकसभा के सदस्य होते हैं, तो प्राकलन समिति में केवल लोकसभा के और वो भी तीस सदस्य होता है, बाकी दोनों में क्या था, बाईस बाईस सदस्य था, इसमें तीस सदस्य रहेगा और केवल लोकसभा का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने या तो किन्होंने राष्ट्रपति नियुक्त होने से पूर्व उपराष्ट्रपति के पद पर कार्य नहीं किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है नीलम संजीव रेड्डी। ये क्या राष्ट्रपति नियुक्त होने से पूर्व उपराष्ट्रपति के पद पर कार्य नहीं किया गया था, ठीक है। और नीलम संजीव रेड्डी से एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि निर्विरोध चुने जाने वाले पहले राष्ट्रपति कौन थे? वो भी नीलम संजीव रेड्डी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यकों हेतु संविधान सभा द्वारा गठित समिति के अध्यक्ष थे, तो कौन थे? ये सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। ठीक है, अब सरदार वल्लभ भाई पटेल से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे कि लौह पुरुष किसे कहा जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है। बारदौली सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो 1928 में इसका नेतृत्व सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था। अच्छा, वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दिया? तो बारदौली की महिलाओं ने दिया था। Statue of unity current affair में याद रखना है, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी किसकी प्रतिमा है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा है। ठीक है, ये ध्यान रखना है। अब प्रथम उप प्रधानमंत्री और प्रथम गृह मंत्री कौन थे? तो ये अपना सरदार वल्लभ भाई पटेल ही थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष यूरोप में अंग्रेजों एवं फ्रांसीसियों के मध्य सप्तवर्षीय युद्ध प्रारंभ हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है सत्रह सौ छप्पन में प्रारंभ हुआ था। ठीक है, सत्रह सौ सत्तावन की एक क्रांति हुआ था, मतलब प्लासी का युद्ध हुआ था। ठीक उससे पहले सत्रह सौ छप्पन में अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच सप्तवर्षीय युद्ध चला था। ठीक है, अब क्वेश्चन डायरेक्ट इंपॉर्टेंट पूछ लिया जाता है ना कि सप्तवर्षीय युद्ध किसके किसके बीच हुआ था, तो ये ध्यान आपको रखना है, अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच हुआ था। ठीक है, अच्छा, बांडीवास का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ साठ में हुआ था, वो भी ब्रिटिश और फ्रांसीसी के बीच हुआ था। अगर क्वेश्चन ऐसे पूछ लिया जाए ना कि फ्रांसीसियों की अंतिम रूप से हार किस युद्ध में हुआ था, तो बांडीवास का युद्ध सत्रह सौ साठ में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी भाषा के प्रथम समाचार पत्र का प्रकाशन किस स्थान से हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ये कोलकाता से हुआ था। ठीक है, अब क्वेश्चन डायरेक्ट इंपॉर्टेंट दो क्वेश्चन यहाँ पूछा जाता है कि भारत का पहला जो है समाचार पत्र जो है कौन सा था? भारत का पहला समाचार पत्र कौन सा था? तो वो था बंगाल गजट। ठीक है, बंगाल गजट था और इसके संपादक कौन था? तो जेम्स अगस्टस हिक्की थे। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दोनों पूछा जाता है, पहला समाचार पत्र और उसके संपादक। अच्छा, भारत का जो पहला हिंदी का पहला प्रथम समाचार पत्र कौन था? तो उदंत मार्तंड था। और उदंत मार्तंड का प्रकाशन किसने किया था? तो जुगल किशोर ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सिक्स, निम्नलिखित में से किस संस्था का गठन दादा भाई नौरोजी ने नहीं किया था? तो किसका नहीं किया था? ये लंदन इंडिया सोसाइटी का स्थापना इन्होंने किया था। ठीक है, और इंडी ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की भी स्थापना किए थे और बॉम्बे एसोसिएशन की स्थापना किए थे। इसका आंसर हो जाता है सी, जो बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन है इनका संस्थापक दादा भाई नौरोजी नहीं है, क्योंकि बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन का गठन बदरुद्दीन तैयब जी, के टी तेलंग और फिरोज शाह मेहता ने मिलकर किया था बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन का। ठीक है, अब यहाँ दादा भाई नौरोजी से कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, जैसे कि धन निष्कासन का सिद्धांत किसने दिया था? तो दादा भाई नेहरूजी ने दिया था। राष्ट्रीय आय का अनुमान सबसे पहले किसने लगाया था? तो दादा भाई नेहरूजी ने लगाया था। और एक क्वेश्चन आता है कि ब्रिटिश संसद में संसद चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो वो भी दादा भाई नेहरूजी ही थे। ठीक है, एक आता है क्वेश्चन कि the ground grand old man या तो वयोवृद्ध नेता किसे कहा जाता है? तो दादा भाई नेहरूजी को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य 1931 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन में हुआ था? तो ये मौलिक अधिकारों का प्रस्ताव पारित हुआ, ये सही है। आर्थिक नीति का प्रस्ताव पारित किया गया था, ये भी सही है। गांधी इरविन समझौते का अनुमोदन किया गया, ये भी सही है। यानी इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, यहाँ से एक दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और ध्यान रखना है, जैसे कि 1931 में हुआ कराची अधिवेशन, ठीक है, उन्नीस सौ उनतीस में और कोई सी घटना हुई थी, तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 1931 में हुआ था। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि किस गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने भाग लिया था, तो दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे 1931 में था जो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस के सूरत विभाजन के समय भारत का वायसराय कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर है मिंटो द्वितीय था, क्योंकि मिंटो द्वितीय का जो है कार्यकाल है वो था 1905 से 1910 तक। ठीक है, और सूरत विभाजन कब हुआ था? 1907 में हुआ था। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पूछा जाता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का नरम दल और गरम दल का विभाजन कब हुआ था? 1907 के सूरत अधिवेशन में ही हुआ था। फिर नरम दल और गरम दल का समझौता कब हुआ था? 1916 के लखनऊ अधिवेशन में हुआ था, उसे लखनऊ समझौता के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है 39, बिहार में निम्नलिखित में से किस आंदोलन के दौरान छात्रों द्वारा स्वराज ट्रेन का संचालन किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ये भारत छोड़ो आंदोलन के समय छात्रों द्वारा स्वराज ट्रेन का संचालन किया गया था। ठीक है, और भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? तो 8 अगस्त 1942 को हुआ था। और किस आंदोलन में गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ही दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने दो अस्पा एवं सिंह अस्पा की नीति को लागू किया? तो इसका करेक्ट आंसर है जहांगीर ने लागू लागू किया था। जहांगीर से और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कौन पूछा जाता है कि जो मुगल काल का स्वर्ण काल, चित्रकला का स्वर्ण काल किसके काल को कहा जाता है? तो जहांगीर के शासन काल को कहा जाता है। ठीक है, अब एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि गुरु अर्जुन देव की हत्या किसने करवाया था? तो ये जहांगीर नहीं करवाया था, और गुरु तेग बहादुर की हत्या वो औरंगजेब ने करवाया था। ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सतनामी विद्रोह किस मुगल शासक के समय हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ये औरंगजेब के समय हुआ था। औरंगजेब ने किसकी हत्या कराया था? गुरु तेग बहादुर की, और जहांगीर अर्जुन देव की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वेद काल में किन नदी को सर्वाधिक पवित्र नदी माना गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है सरस्वती नदी को सर्वाधिक पवित्र नदी माना गया है। ठीक है, अब यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रख लेंगे, जैसे भारत की सबसे लंबी नदी कौन सा है, या तो भारत की राष्ट्रीय नदी कौन सा है, तो वो गंगा है। ठीक है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस महाजन पद का संबंध बिहार से नहीं है? तो ये जो वत्स है ना, वत्स का संबंध बिहार से नहीं है, क्योंकि ये है यूपी में, वत्स महाजन, महाजन पद है यूपी में। अच्छा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि अंग महाजन पद की राजधानी कहाँ थी? तो चंपा। ठीक है, मगध की राजधानी कहाँ थी? तो राजगीर। बज्जी की राजधा-, राजधानी कहाँ थी? तो वैशाली था। और वत्स की राजधानी जो था वो वत्स की राजधानी कौशाम्बी था, है ना, कौशाम्बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शासक ने पाटलिपुत्र पर आक्रमण कर वहां से बुद्ध का भिक्षा पात्र एवं एक अनोखा कुक्कुट अपने साथ ले गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है कनिष्क, है ना। कनिष्क बोला है किस शासक ने, यानी कनिष्क ने पाटलिपुत्र पर आक्रमण कर वहां से बुद्ध का भिक्षा पात्र एवं एक अनोखा कुक्कुट अपने साथ ले गया था, कनिष्क। ठीक है, अब यहाँ कनिष्क से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि अश्वघोष किसके दरबार में रहता था? तो आपको याद रखना है, ये तीनों के बारे में पूछा जाता है, तीन व्यक्ति महत्वपूर्ण है, जैसे अश्वघोष, चरक और नागार्जुन, ये तीनों कनिष्क के दरबार में रहते थे। तो इसे याद कैसे रखना है ताकि आप कभी भूले नहीं। अचानक, अचानक यानी कि अश्वघोष, चरक और नागार्जुन, ये कोसे यानी कनिष्क के दरबार में रहता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेरोजगारों के सहायतार्थ दिल्ली के निम्नलिखित मुस-, सुल्तानों में से किसने रोजगार कार्यालय की स्थापना की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है फिरोज शाह तुगलक ने किया था। ठीक है, फिरोज शाह तुगलक ने किया था। अब यहाँ क्या दिल्ली सल्तनत की बात आई है, यहाँ से इस टॉपिक से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि दिल्ली सल्तनत पर कितने राजवंशों ने शासन किया था। ठीक है, इसका क्रम भी कभी पूछ लिया जाता है, तो आपको याद रखना है कि पांच राजवंशों ने शासन किया था। ठीक है, पांच राजवंश शासन किया था, कौन कौन सा है? तो गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश और लोदी वंश। ठीक है, इसे याद कैसे रखना है, ये पांच राजवंशों के गुलाब खिले तो सांस लो, ये लाइन याद रखना है। गुलाब खिले यानी कि गुलाम वंश, खिले यानी खिलजी वंश, तो यानी तुगलक वंश, सांस लो यानी सैयद वंश, लोदी वंश। अब इसका संस्थापक भी पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक। लेकिन क्वेश्चन अगर ये पूछे गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक कौन था, तो वो था इल्तुतमिश। ठीक है, और खिलजी वंश का संस्थापक जलालुद्दीन फिरोज खिलजी थे।
और तुगलक वंश के संस्थापक गयासुद्दीन तुगलक और सैयद वंश के संस्थापक खिज्र खां और लोधी वंश के संस्थापक बहलोल लोधी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उत्तर से द, उत्तर से दक्षिण की ओर के क्रम वाली पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number D, Pir Panjal पर्वत श्रेणी सबसे उत्तर में है, उसके बाद लद्दाख श्रेणी पर्वत श्रेणी, फिर जास्कर पर्वत श्रेणी, फिर काराकोरम पर्वत श्रेणी, ये अपने दक्षिण में है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिलान करना है, जैसे कृष्णा नदी और इसकी सहायक नदी कौन सा है। ठीक है, तो सहायक नदी है कृष्णा की भीमा, और ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, ब्रह्मपुत्र का सहायक नदी हो जाता है तीस्ता। ठीक है, और जो गोदावरी का है वो गोदावरी का सहायक नदी का नाम क्या है? तो इसमें से गोदावरी का है इंद्रावती। ठीक है, और जमुना का जो है वो चंबल है। ठीक है, जमुना का सहायक नदी है चंबल। ठीक है, चंबल हो गया। तो इस तरह से इसका आंसर हो जाता है option number A. Next question है कि कोरोमंडल तट का विस्तार है, तो इसका करेक्ट आंसर है कोरोमंडल तट का विस्तार है कुमारी अंतरीप से कृष्णा नदी डेल्टा तक है। ठीक है, देखिए इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है तो थोड़ा मैप से आपको ध्यान रखना है। जैसे कोंकण तट कहाँ है, तो ईस्ट साइड में कोंकण तट, यानी कि महाराष्ट्र, गुजरात, गोवा, ये सब का जो एरिया है तो ये हो कोंकण तट। एक है मालाबार तट, तो मालाबार तट हो जाता है ये सबसे नीचे तमिलनाडु के आसपास का। ठीक है, ये मालाबार तट हो गया। और एक है कोरोमंडल तट, तो कोरोमंडल ये आ जाता है आंध्र प्रदेश उड़ीसा वाला ये क्षेत्र, ये कोरोमंडल तट कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीली क्रांति किस फसल के उत्पादन से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है तिलहन उत्पादन से संबंधित होगा पीली क्रांति का। ठीक है, अब यहाँ कुछ क्रांति का है जो कि एग्जाम में पूछा जाता है, जैसे नीली क्रांति का संबंध किससे? मत्स्य उत्पादन से, और श्वेत क्रांति का संबंध दूध उत्पादन से, स्वर्ण क्रांति का संबंध है फल, शहद और बागवानी के उत्पादन से संबंधित स्वर्ण क्रांति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? तो कौन सा सही सुमेलित है ना, इसका करेक्ट आंसर हो जाता है मसाई जो है जनजाति, ये मसाई जो है ये पूर्वी अफ्रीका में पाया जाता है, मसाई पूर्वी अफ्रीका में पाया जाता है। ठीक है, अब यहाँ इंपॉर्टेंट कुछ याद कर लेंगे, जैसे सेमोंग जो है ये कांगो में नहीं मलेशिया में पाया जाता है। ठीक है, सेमोंग मलेशिया में पाया जाता है। और बद्दू जो है ये अरब मरुस्थलीय क्षेत्र में पाया जाता है, बद्दू अरब मरुस्थलीय क्षेत्र में पाया जाता है। और सकाई जो है मलेशिया में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित मुंह से कौन सी श्रेणी नवीनतम है? तो इसका करेक्ट आंसर है हिमालय श्रेणी, जो कि सबसे नवीनतम है। हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सा है? एवरेस्ट चोटी है। अच्छा, ये क्या है? अरावली क्या है? भारत का सबसे प्राचीन पर्वत जो है वो अरावली पर्वत ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक चंद्र दिवस की अवधि होती है, तो इसका करेक्ट आंसर है 24 घंटे बावन मिनट होता है। एक चंद्र दिवस की अवधि 24 घंटे बावन मिनट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौभाग्य योजना संबंधित है, तो इसका मालूम बुक में आंसर दिया हुआ है ऑप्शन नंबर डी, लेकिन ये गलत है, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गरीबी रेखा के नीचे वाले परिवारों को मुफ्त बिजली के प्रावधान से संबंधित है सौभाग्य योजना, ठीक है। सौभाग्य योजना का लॉन्च कब हुआ था? 2017 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अटल नव प्रवर्तन यानी इनोवेशन मिशन किसके अधीन स्थापित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है नीति आयोग द्वारा स्थापित किया गया है, ठीक है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है ये पूछ लिया जाता है नीति, नीति का, national institution for transforming India. NITI Aayog का गठन कब हुआ? 1 जुलाई 2015 को हुआ था। और ये जो सौभाग्य योजना कब लॉन्च हुआ था? 2017 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित सूचकांकों में से कौन सा मानव विकास सूचकांक की स-, गणना में सम्मिलित नहीं किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये जो सामाजिक असमानता है ये मानव विकास सूचकांक में सम्मिलित नहीं किया जाता। बाकी मानव विकास सूचकांक में, अ, सम्मिलित किया जाता है जीवन प्रत्याशा, शिक्षा और प्रति व्यक्ति आय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छा मानव विकास सूचकांक में प्रथम देश कौन सा है? तो वर्तमान में स्विट्जरलैंड। और मानव विकास सूचकांक में भारत के रैंक क्या है? 132 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सेवा कर किसकी सिफारिशों से लागू हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है ये राजा चेलैया समिति के सिफारिश से हुआ था। जीएसटी का शुरुआत कब हुआ, कब से लागू हुआ? तो 1 जुलाई 2017 से लागू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में नाबार्ड बैंक पुनर्वित्त उपलब्ध नहीं कराता है, तो इसका करेक्ट आंसर है नि-, निर्यात आयात बैंक को नाबार्ड बैंक पुनर्वित्त उपलब्ध नहीं कराता है निर्यात आयात बैंक को, ठीक है। अब यहाँ से कुछ क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है, जैसे नाबार्ड की स्थापना कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बिरासी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक अस्थिर पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है महासागर जो होता है वो सबसे अधिक अस्थिर पारिस्थितिकी तंत्र होता है। ठीक है, ये ध्यान रखना आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन खाद्य श्रृंखला का प्रस का निर्माण करता है? तो खाद्य श्रृंखला में क्या होता है, पहले आता है उपभोक्ता, फिर प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीय उपभोक्ता, ऐसे होता है। ठीक है, तो पहले क्या होगा, घास हो जाएगा। ठीक है, घास को खाता है बकरी और बकरी को आदमी खा सकता है। ठीक है, खाता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है option number B. Next question है, ये भी मिलान करने वाला है, राष्ट्रीय उद्यान है और किस देश में है। ठीक है, तो जो राजा जी नेशनल पार्क है ना, ये कहाँ है? उत्तराखंड में। असम में कौन सा है? मानस। उड़ीसा में कौन सा है? सिमलीपाल। और कर्नाटक में है बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान। तो इस तरह से इसका आंसर हो जाता है option number B. Next question है कि बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ये 1968 में किया गया था। बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना 1968 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश की संसद का नाम फेडरल असेंबली है? तो इसका आंसर मालूम क्या होगा? इसका आंसर दिया हुआ है तुर्की, लेकिन इसका आंसर होना चाहिए डी, है ना, इनको इनमें से कोई नहीं, क्योंकि जो फेडरल असेंबली है वो ऑस्ट्रेलिया के संसद का नाम है, ऑस्ट्रेलिया का संसद का नाम है फेडरल असेंबली। ठीक है, ये ध्यान रखना है। और ग्रैंड नेश जो ग्रैंड नेशनल असेंबली है वो किस देश का है? स्विट्जरलैंड का है। अब पीपुल्स असेंबली किसका है? पीपुल्स असेंबली ये मिस्र का है। ठीक है, और नेशनल असेंबली जो है वे फ्रांस का है। अब फेडरल असेंबली असम का, अति ये ऑस्ट्रेलिया का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाली वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये अरुणाचल प्रदेश में लाली वन्यजीव अभ्यारण्य अरुणाचल प्रदेश में। अच्छा, वन्यजीव संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ था? 1972 में लागू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वन्यजीव सप्ताह मनाया जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर है अक्टूबर के पहले सप्ताह में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार द्वारा हमर बेटी हमर मान योजना की शुरुआत की गई? तो इसका करेक्ट आंसर है ये हो जाएगा छत्तीसगढ़। ठीक है, छत्तीसगढ़ से और एक क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे कि सर्वाधिक कोयले का उत्पादन कहाँ होता है? तो छत्तीसगढ़ में ही होता है। सर्वाधिक कोयले का भंडारण अगर पूछते तो वो झारखंड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्मोक एंड एसेज पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है अमिताभ घोष।
है ना। स्मोक और एसेस पुस्तक के लेखक कौन है? अमिताभ घोष है। अब यहाँ पर एक दो चार इम्पोर्टेंट बुक का जो है लेखक है उसका याद कर लेंगे, जैसे कि क्रॉस कोट के लेखक कौन है? जयदीप मुखर्जी। और as good as my word के लेखक है के एम चंद्रशेखर। और एक रिफॉर्म नेशन इसका लेखक है गौतम चिकरमाने। और जदू नामा जादूनामा के लेखक है अरविंद मंडलोई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉर्पोरेट 2023 सैन्य अभ्यास भारत का आयोजन, सैन्य अभ्यास का आयोजन भारत तथा किस देश के बीच हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ये हुआ था थाईलैंड के बीच है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 68, वैश्विक शांति सूचकांक 2022 में भारत का स्थान क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये 135वां है, ठीक है। और पहले स्थान पे कौन सा देश था? तो वो था आइसलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बाईसवें विधि आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऋतुराज अवस्थी को नियुक्त किया गया, बाल मतलब कि विधि आयोग का अध्यक्ष है। और इससे पहले कौन थे? बलबीर सिंह चौहान थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अनवर इब्राहिम लोदी हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ये मलेशिया के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं अनवर इब्राहिम हा, है ना, अब अनवर इब्राहिम ये मलेशिया के प्रधानमंत्री है, ठीक है। अच्छा, मलेशिया की राजधानी कहाँ है? कुआलालंपुर है। मलेशिया की मुद्रा का नाम क्या है? रिंगित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य दिवस 2023 का विषय है, तो इसका विषय क्या है कि हेल्थ फॉर एल ऑल, है ना, हेल्थ फॉर ऑल, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखना है, जैसे कि विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना कब हुआ था? तो 7 अप्रैल 1948 को हुआ था, और इसी 7 अप्रैल से विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाने लगा, ठीक ना। विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो 7 अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है। और इसका मुख्यालय क्या है मालूम? विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय जिनेवा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियन गेम्स 2022 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है चीन में किया गया था ना। एशियन गेम्स 2022 का आयोजन चीन में किया गया था, ठीक है। और यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन याद रखना है कि भारत ने जो कुल कितने पदक जीते थे एशियन गेम्स में? 107 पदक जीता था, 28 स्वर्ण, 38 रजत और 41 कांस्य पदक जीता था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसमें क्या फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार 2023 का ये पियरे एगोस्टिनी, फेरेंस क्राउस और एनी एल ह्यूअर ह्यूलियर ये सभी ने किया था, ठीक है। लेकिन करंट अफेयर में की दृष्टि से नोबेल पुरस्कार पूछा जाता है तो किसको किसको पुरस्कार मिला सबको यहाँ पर याद कर लेंगे। याद तो आप किए होंगे, यहाँ पर एक बार रिवीजन कर लेते हैं। जैसे रसायन का नोबेल पुरस्कार 2023 किसे मिला? एलेक्सी एकिमोव, लुई ब्रूस और मोंगी बबेंडी, ये तीन लोगों को मिला, ठीक है। चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार 2023 दो लोगों को मिला है, ड्रू बेसमैन और एक है कैटलिन करिको। अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किसको मिला है? क्लाउडिया गोल्डिन को मिला है। इसे याद कैसे रखना है? क्लाउडिया गोल्डिन को, जैसे कि अर्थशास्त्र है तो अर्थशास्त्र मतलब अर्थव्यवस्था से रिलेटेड है, और क्लाउडिया गोल्डिन यानी कि गोल्ड, गोल्डिन, गोल्डिन को गोल्ड से कर देना है। गोल्ड अगर आपके पास है तो आपका जो है अर्थव्यवस्था वो स्ट्रोंग है। तो इस तरह से याद कर लेना है कि जो अर्थशास्त्र का है नोबेल पुरस्कार उसे क्लाउडिया गोल्डिन को मिला है। शांति का नोबेल पुरस्कार किसे मिला है? तो इसे भी आसानी से याद कर लेना है कि इसको मिला है मालूम किसको? नरगिस मोहम्मदी को। इसे याद रखना है, नाग को शांत रहने दो, यानी कि नर, नाग से हो जाएगा नरगिस, शांत का शांति का नोबेल पुरस्कार, ठीक है। तो ये इस तरह से हो जाएगा। और एक है साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे मिला? तो वो जॉन फोसे को मिला। इसे याद कैसे रखना है? जैसे जॉन फोसे है यानी कि वो साहित्य इस इतना शानदार इतना अच्छा लिखता है कि जो पढ़ने वाले उसमें फंस जाते हैं। जॉन फोसे हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपनी इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो वो है केरल, ठीक है। अच्छा, भारत में इंटरनेट की शुरुआत कब हुआ था? तो वो हुआ था उन्नीस सौ पंचानवे को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बजट 2023-24 में केंद्र सरकार ने देश के कितने ब्लॉकों में आकांक्षी ब्लॉक योजना कार्यक्रम की शुरुआत की है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 500 ब्लॉकों में ये कार्यक्रम शुरू किया गया था, ठीक है। तो इस तरह से सेट नंबर सेवन का जीके और science का क्वेश्चन होता है समाप्त। और पिछले वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि सुमात्रा द्वीप किस महासागर में है, तो इसका आंसर है हिंद महासागर में है। आज का क्वेश्चन है कि क्वांटम संख्याएं कितने प्रकार की होती है, ठीक है। इसका आंसर आप कमेंट में दीजिएगा। और एक चीज़ हमेशा याद रखना है कि आपकी मुस्कान एक अनमोल खजाना है, इसे छोटी-छोटी बातों में खोने ना दें। पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें।